आज मैं लेकर आई हूँ नींबू के छिलकों का ऐसा face scrub जो कि त्वचा का कालापन हटा के उसे गोरा करे और त्वचा को साफ करे।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं ज्योत्सना। मेरे channel Jyotsna Sagar all in one में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
nimbu ke chilke ka face scrub बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे दो नींबू के छिलके लिए हैं। जो नींबू है वो हमारे चेहरे की झुर्रियों को ख़त्म करता है, ऑयल को ख़त्म करता है, फेस के जो मुहासे हैं उन्हें हटाता है, चेहरे से डर्ट को ख़त्म करता है। इस वजह से चेहरे का कालापन हटा के उसे गोरा बनाता है। अगला इंग्रेडिएंट्स है कॉफ़ी। मैंने यहाँ पे कॉफ़ी का एक दो रुपये वाला पाउच लिया है। कॉफ़ी फेस के लिए बहुत ही अच्छा स्क्रबर है। कॉफ़ी स्किन में से जो रिंकल्स हैं उन्हें ख़त्म करता है, स्किन जो डेड स्किन है उसे ख़त्म करता है। इस वजह से स्किन का जो जो टोन है वो बढ़ता है और हमारे चेहरे का कालापन ख़त्म होकर चेहरे को गोरा बनाता है। थोड़ा थोड़ा करके मैंने यहाँ पे कॉफ़ी पाउडर डाला है। अब उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे शुगर। शुगर भी अपने आप में एक बहुत ही अच्छा स्क्रब है फेस के लिए। ये भी स्किन से जो डेड स्किन है उसे ख़त्म करता है और जिसकी वजह से हमारी जो स्किन की टैनिंग है वो ख़त्म होती है और त्वचा का जो हमारा रंग निखरता है, चेहरे का कालापन ख़त्म हो जाता है। मैंने यहाँ पे एक स्पून ली है और स्पून की हेल्प से मैंने यहाँ चीनी और कॉफ़ी को अच्छे से नींबू के छिलके के अंदर प्रेस कर दिया है, ताकि जो नींबू का छिलका है वो इनकी कॉफ़ी की और, और जो चीनी है उसकी प्रॉपर्टीज़ को अच्छे से ऑब्जर्व कर लेगा। चलिए अब हमारा ये face scrub हो गया है तैयार। अब हम इसे लगाने की तैयारी करते हैं। मैंने तो इसे अपने हाथ पर लगाया है, आप इसे डायरेक्टली अपने फेस पर ही लगाएं। ये face scrub इस गर्मियों के मौसम के लिए सच में बहुत ही इफेक्टिव है। हम गर्मियों के मौसम में चाहे कितना भी मेकअप लगा लें, लेकिन उसके बाद भी हमारे फेस पे वो चमक नहीं आ पाती, क्योंकि ये मौसम ही है बहुत चिपचिपाहट वाला, बहुत ज़्यादा ऑयल होता है इस मौसम में, चेहरे पे हमेशा ही चिपचिपाहट रहती है। तो चेहरे पे चमक पाने के लिए इस तरह के स्क्रबर का हमें इस्तेमाल करना चाहिए। दो मिनट के लिए हमें हल्के हल्के हाथों से मसाज करनी है इसकी, क्योंकि इसमें चीनी के दाने भी हैं। अगर हम बहुत तेज़ तेज़ से करेंगे तो हमारी स्किन पे रैशेस होने का डर भी रहेगा। तो हल्के हल्के हाथों से दो मिनट के लिए हमें इसकी मसाज करनी है और दो मिनट मसाज करने के बाद हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से सूख ना जाए, ताकि इन तीनों ही इंग्रेडिएंट्स की प्रॉपर्टीज़ के अंदर चली जाए। दस मिनट के बाद ये सूख गया है। मैंने फिर से इसको अच्छे से मसाज की है और फिर जो टैप वाटर आता है उसी से हमें अपने हाथ को धो लेना है। अब पानी से धो लेने के बाद अब कोई भी टॉवल है उसे आप साफ़ कर लीजिए। सच में पहले से के मुकाबले स्किन मेरी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है और जो चेहरे का जो कालापन था वो भी सारा ख़त्म हो गया है। और आप देख सकते हैं स्किन का जो जितना भी कालापन था, स्किन पे जो ऑयल था एक्सेस, वो सारा ख़त्म हो गया है। और सच में आप इस DIY scrub को ज़रूर आजमाइएगा। और ये वीडियो देखने के बाद तो मुझे उम्मीद है आप नींबू के छिलके कभी भी नहीं फेंकेंगे। आप इस स्क्रब को यूज़ कीजिए और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये कैसा लगा। Jyotsna Sagar all in one में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Thanks for watching.